दोश मत लगाओ कि तुम पर भी दोश न लगाया जाए क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा और जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा तू क्यों अपने भाई की आँख के तिनकों गो देखता है और अपनी आँख का लटत तुझे नहीं सूचता और जब तेरी ही आँख में लटता है तो तू अपने भाई से क्यों कर कह सकता है कि ला, मैं तेरी आँख से तिनका निकाल दूँ हे कप्ती पहले अपनी आख में से लठा निकाल ले तब तु अपने भाई की आख का तिनका भली भाती देख कर निकाल सकेगा पवित्र वस्तु कुत्तों का ना दो और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो ऐसा ना हो कि वे उन्हें पाउं तले रौंदे और पलट कर तुमको फाड डाले मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूनो तो तुम पाओगे खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूनता है वह पाता है और जो खट-खटाता है उसके लिए खोला जाएगा तुम मेंसे ऐसा कौन मनुश है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तु वह उसे पत्थर दे वा मचली मांगे तो उसे साप दे सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्त में देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गी पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्त में क्यों न देगा इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे तुम भी उनके साथ वैसा ही करो क्योंकि विवस्था और भविश्दक्ताओं के शिक्षा यही है सकेत फाटक से प्रवेश करो क्योंकि चौड़ा है वैफाटक और चाकल है वहमार्ग जो विनाश को पहुँचाता है और भविश्दक्ताओं से सावधान रहो जो भेडों के भेश में तुमहरे पास आते हैं पर अंतर में फारने वाले भेडी हैं उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे क्या ज़ाडियों से अंगूर वा उट कटारों से अंजीर तोडते हैं इसी प्रकार हर एक अच्छा पेड अच्छा फल लाता है और निकमा पेड बुरा फल लाता है। इसी प्रकार हर एक स्वर के राज में प्रवेशना करेगा परन्तु वही जो मेरे स्वर्गी पिता की इच्छा पर चलता है। जो कोई मेरी ये बातें सुनकर उन्हें मानता है वह उस बुद्धिमान मनुष की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर चटान पर बनाया। और मेह बर्सा और बाले आई और आंधिया चली और उस घर पर टक्रे लगी परन्तु वह नहीं गिरा। क्योंकि उसकी नेव चटान पर डाली गए थी। परन्तु जो कोई मेरी ये बाते सुनता है और उन पर नहीं चलता वह उस निर्बुद्धि मनुष की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया। और महें बरसा और बाढ़ें आई और आंधिया चली और उस घर पर टक्रे लगी और वह गिर कर सत्यनाश हो गया। जब इश ये बाते कह चुका तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई क्योंकि वह उनके शास्त्रियों के समान नहीं परन्तु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश देता था।